ओके गाइस, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले रिकमेंडेशन नहीं है किसी भी तरह का, ये बात आपको मैं बता दूं, डिस्क्लेमर है, किसी भी तरह का कोई भी रिकमेंडेशन कॉल टिप नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का ये वीडियो होने वाला है। सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर लेना। सेकंड चैनल को भी जाकर जाकर चेक कर सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आया हुआ है, तो डेफिनेटली उसको भी देखना एंड इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप चाहो तो। यहाँ पे टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे भी आप ज्वाइन हो सकते हो। कौन सा स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है, कौन से शॉर्ट्स आ रहे हैं, ओवरऑल मार्केट क्या कर रहा है, इसके साथ ग्लोबल मार्केट्स में क्या हो रहा है, कौन से न्यूज़ आ रही है, सबको आप, सब आपको यहाँ पे मिलता रहता है। इन सब का लिंक आपको यहाँ पे चैनल के अबाउट में मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो। <clears throat> सॉरी, आगे बढ़ते हैं, बात करने वाले हैं ELECTROSTEEL CASTING के बारे में, ठीक है। और यहाँ पे electcast लिखोगे या electcast तो भी आ जाएगा, ठीक है, आप यहाँ पे नाम देख सकते हो। सो, एक बहुत अच्छा पैटर्न बन रहा है और कंसोलिडेशन बहुत एक टाइट कंसोलिडेशन हो रहा था। अब आप बोलोगे दो चीज़ आप बोल सकते हो यहाँ पे। सबसे पहली चीज़, सबसे पहला सवाल जो यहाँ पे आता है कि इतना बड़ा यहाँ पे कैंडल बना हुआ है, आप देख सकते हो इतना बड़ा कैंडल है, इतना बड़ा विक है उस कैंडल में, तो ये कंसोलिडेशन तो ब्रेक हो गया, ठीक है। जब भी इस तरह के इस तरह की चीज़ें होती है जनरली, अगर एक स्टॉक में हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट अगर आप देखोगे इस दिन पैनिक था, पूरा माहौल पैनिक का था एंड इस पैनिक के माहौल के वजह से जो है इस कैंडल में ऐसी चीज़ें हमें देखने मिली। और अगर आप देखोगे तो इस कैंडल का जो क्लोजिंग है <clears throat> सॉरी, इस कैंडल का जो क्लोजिंग है, ओपनिंग भली बाहर थी, ड्यूरिंग द मार्केट बहुत कुछ हुआ, बट जो क्लोजिंग है वो इसी जोन के अंदर आई है, ठीक है। उसके बाद अगर आप इस कैंडल को भी देखोगे, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। ओके, सो अगर आप इस कैंडल में देखोगे, इस कैंडल में भी वही सेम चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे ओपनिंग नीचे हुआ, क्लोजिंग बहुत ऊपर हुआ, ड्यूरिंग द मार्केट भी बहुत वॉलेटिलिटी थी, लेकिन इसमें वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है। आप अगर देखोगे वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, मतलब यहाँ पे ब्रेकआउट होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि कुछ दिनों में ही आपको यहाँ पे ब्रेकआउट देखने मिलेगा। और जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट होता है उसके जस्ट बाद एक और लेवल आएगा विच इज़ दिस, जो कि है यहाँ पे इसका ऑल टाइम हाई आप, या फिर आप ईयर हाई कह सकते हो या ऑल टाइम हाई भी कह सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, स्टॉक यहाँ तक कभी नहीं पहुंचा, ठीक है, ऑल टाइम हाई है ये स्टॉक का। और आप ऑल टाइम हाई है तो यहाँ पे रेजिस्टेंस होगा। तो यहाँ पे जो कंसोलिडेशन है, ये कंसोलिडेशन जैसे ही ब्रेक होगा, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ब्रेक होने के बाद स्टॉक डायरेक्टली इसको भी ब्रेक करके ऊपर ही क्लोज कर जाए। मतलब यहाँ पे कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट के साथ ऑल टाइम हाई का भी यहाँ पे ब्रेकआउट होगा एंड उसके बाद ब्रेकआउट होने के बाद रिटेस्ट होगा, रिटेस्ट होने पे आपको एक और बार मौका मिलेगा। उसके बाद एक बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस तो लिमिटेड होने वाला है, लेकिन आप टारगेट जितना चाहो खींच सकते हो। अगर आप स्विंग में हो तो आप one is to two, one is to three, one is to four जितना लेना चाहो ले सकते हो। अगर आप पोजिशनल में हो तो आप थोड़ा वेट कर सकते हो एंड आप और भी ज़्यादा जा सकते हो एंड उसी तरह से लॉन्ग टर्म के लिए। बट हाँ, मैं यहाँ पे पर्सनली स्विंग एंड पोजिशनल की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म की बात नहीं कर रहा हूँ।
स्टॉप लॉस के बारे में बात करें तो स्टॉप लॉस आपका अराउंड साढ़े सात परसेंट का आएगा। अगर आप थोड़ा पोजिशनल में हो एंड आप थोड़ा और इंक्रीज कर सकते हो तो आप स्टॉप लॉस को थोड़ा यहाँ तक लेकर के आ सकते हो। This is around ten percent, ठीक है। तो टेन परसेंट स्टॉप लॉस पोजिशनल्स के लिए तो बहुत डिसेंट है, स्विंग के लिए थोड़ा बड़ा हो जाता है। तो पोजिशनल के लिए मेरा स्टॉप लॉस ये रहने वाला है वन सेवेंटी एट के आसपास, और जो स्विंग है उनके लिए मेरा स्टॉप लॉस जो है रहने वाला है कुछ इस जगह पे one hundred eighty two, eighty three के आसपास। इसका रीज़न, अगर आप इस कैंडल को देखोगे, ये कैंडल एक काफ़ी अच्छा कैंडल है विथ गुड वॉल्यूम, तो इसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो। और यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन का बॉक्स है, अगर देखो स्टॉप लॉस जो है वो होने वाला है डेली क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, तो अगर इसके नीचे, इस बॉक्स के नीचे क्लोज हो जाता है, इसका मतलब सिंपल है कि ये जो पैटर्न है ये ख़राब हो चुका है एंड अब ये सेटअप जो है नहीं काम, मतलब अब ये सेटअप हमारे लिए नहीं है क्योंकि ये सेटअप ख़राब हो चुका है। तो जब सेटअप ख़राब हो जाए तो आप स्टॉप लॉस मान के उसे एग्जिट कर सकते हो, या फिर आप स्टॉप लॉस को थोड़ा और ड्रैग कर सकते हो यहाँ तक, जैसे मैंने कहा अराउंड टेन परसेंट या नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक, जो कि होने वाला है डेली क्लोजिंग बेसिस पे। मतलब अगर यहाँ पे क्लोज हो जाता है इसके नीचे या इसके पास, तो उसके बाद जो है मैं स्टॉप लॉस मान के एग्जिट कर दूंगा। तो मैंने स्टॉप लॉस भी बता दिया, टारगेट्स भी जो है आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। और बाकी आप अपने हिसाब से पहले एनालिसिस करना, अपने आप एनालिसिस करने के बाद जो आपको सही लगता है वही करना। मेरे तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, बाय बाय।